निपालन्यूस.ड़कॉम निपाल अस इद हैपन्स आपल्यूस.ड़कॉरकॉरकॉरकॉर जय आपको 1ono वहां कुरा गरदे हुनुँच तेशको मत्तब के वहने दिन मा दुई गंटा सबा दुई गंटा कुरा और पोर साल दिन में अठार गंटा सम्मा पुएको अवस्ता आथियो और आमले चे भनन सकने अईले आमरो प्रयास ले गर्न सकने क्यो वन देखी तो अठार गंटा को इस्तेथी बने रहादे न, सोर गंटा को इस्तेथी बने रहादे न, साउद पंदर गंटा को इस्तेथी बने रहादे आमरो कोशिश साईं दस गंटा में सीवित गर्ने हो बड़ी मां तो 12 गंटा समय हुने सकता चल गरेको भली पल्ट उहांले एस्तो भनाई राखनु भायको हो धेराई समय देखी बिदुद प्रादी करंडे मुल्य समय जन न गरेको भन्दै उहांले लोट सेडिंग कम गरना मुल्य समय जन पनी आवस्ते पक्षर है को उल्लेक करन भयो जानो जरूरी छावना मुल्ता प्रादी करंडा यो भन्दै आया देपी नेपाल लाई 70 मेगावाट बिजुले बिना भारत पनी सकारात्मक देखिये को बताउं दे उहांले भन्नु भयो बैकल्पिक उर्जा प्रनाली लाई पनी बेवसाई करन गरना आवस्यक छा मंत्री मातले नेजी तथा सरकारी छेत्र को लगानी बढ़ायरा रजलसाय युक्त परियोजना निर्माट गरना सके अबको किही बर्समा नेपाल मा लोडशेरिंग को समस्या कम होने बताउं नु भयो सोही कारेक्रम मा बोलदे नेपाल बिदुत प्राधिकरन का सेर सिहले अहीले को लोडशेरिंग मा बिहान को समय मा चार घंटा थप गरेरा सोर घंटा पुरियेको जानकारी दिनु भयो गता हिउद मा दैनिक 18 गंटा लोडशेरिंग गरियेको थियो लोट सेडिंग को विशय मा उर्जा मंत्री डॉक्टर प्रकासरन महत को भनाई समन्दी समाचार एती नहीं